पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतीस। पद एक।
मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। छाड़ दई कुल की कान कहा करी है कोई, संतन ढिग बैठ बैठ लोक लाज खोई। आंसुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई, अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधिमति घृत काढ़ लियो डार दई छोई। भगत देख राजी हुई जगत देख रोई, दास मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही।
पद दो।
पग घुंघरू बांध मीरा नाची, मैं तो मेरे नारायण सु आप ही हो गई साची। लोग कहे मीरा भई बावरी, न्यात कहे कुल नासी। विष का प्याला राणा भेजिया, पीवत मीरा हासी। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, सहज मिले अविनाशी।
पृष्ठ संख्या एक सौ अड़तीस।
अभ्यास।
पद के साथ। एक। मीरा कृष्ण की उपासना किस रूप में करती हैं? वह रूप कैसा है? दो। भाव व शिल्प सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। क।
असुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई, अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई।
ख।
दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधिमति घृत काढ़ लियो डार दई छोई।
तीन। लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं?
चार। विष का प्याला राणा भेजिया, पीवत मीरा हासी।
इसमें क्या व्यंग्य छिपा है? पांच। मीरा जगत को देखकर रोती क्यों है?
पद के आसपास।
एक। कल्पना करें, प्रेम प्राप्ति के लिए मीरा को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा होगा।
दो। लोक लाज खोने का अभिप्राय क्या है?
तीन। मीरा ने सहज मिले अविनाशी क्यों कहा है?
चार। लोग कहे मीरा भई बावरी, न्यात कहे कुल नासी। मीरा के बारे में लोग यानी समाज और न्यात यानी कुटुंब की ऐसी धारणाएं क्यों हैं?
शब्द छवि
कानी,
यानी मर्यादा,
ढिग,
यानी साथ,
बेली,
यानी प्रेम की बेल या लता,
विलोई,
यानी मथी,
छोई,
अर्थात छाछ या सारहीन अंश,
आपही,
यानी अपने ही आप, बिना प्रयास, यानी सच्ची।
साची।
पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस, यानी कुटुंब के लोग,
न्यात, कुलनासी,
अर्थात कुल का नाश करने वाली,
विष,
अर्थात विष या जहर,
पीवत,
अर्थात पीती हुई,
हाँसी,
यानी हंस पड़ी या हंस दी,
सहज।
अर्थात स्वाभाविक रूप से या अनायास।